Next heading that is the strange case of Britain. तो ये Strange Case of Britain जो है इसका मतलब यूनिफिकेशन ऑफ ब्रिटेन से भी है। तो आपको इस टॉपिक को बहुत ध्यान से समझना पड़ेगा बच्चों कि ये Strange Case of Britain क्या था, या Strange Case of Britain जो कि यहाँ पे रेफर करता है यूनिफिकेशन ऑफ ब्रिटेन को भी, तो इसको आपको ठीक से समझना पड़ेगा कि ब्रिटेन का यूनिफिकेशन किस तरीके से हुआ, कैसे ब्रिटेन का यूनिफिकेशन हुआ, इस बात को आपको समझना पड़ेगा। तो इसको समझने के पहले बच्चों ये बहुत ज़रूरी है कि यहाँ पे आपको ये जो मैप दिया गया है इस मैप को आप बहुत अच्छी तरीके से समझ लें, क्योंकि जब तक आप इस मैप को अच्छी तरीके से नहीं समझेंगे बहुत सारी चीज़ें आपके माइंड में क्लियर नहीं होंगी। तो ये आपके सब्जेक्ट नॉलेज के लिए तो ज़रूरी है ही है, लेकिन आपकी ओवरऑल इन्फॉर्मेशन के लिए भी इस पॉइंट को समझ लेना बहुत ज़रूरी है। बच्चों जैसे कई बार हम लोग ये सुनते हैं कि ये कहा जाता है कि इंग्लैंड वाले भारत आए, उन्होंने भारत में बहुत लूटपाट की। कई बार कहा जाता है कि ब्रिटिश पीपल जो है वो इंडिया आए, ब्रिटेन के लोग इंडिया आए, उन्होंने इंडिया में लूटपाट की। उसी को कई बार हम ये सुनते हैं कि यूनाइटेड किंगडम में ऐसा हुआ, यूनाइटेड किंगडम ने ऐसा कर दिया। तो आमतौर से हम लोग मोटी बोलचाल की लैंग्वेज में यही समझते हैं कि यूनाइटेड किंगडम, ब्रिटेन, इंग्लैंड ये सब एक ही हैं। लेकिन बच्चों ये एक ही नहीं है। इस चीज़ को आप बहुत अच्छी तरीके से आपको ये जान लेना जरूरी है। और इसी के लिए आपके सामने यहाँ पे ये मैप रखा गया है कि इस मैप को देख करके आप ये समझें कि आखिर इनमें डिफरेंस क्या है, ब्रिटेन क्या चीज़ है, यूनाइटेड किंगडम क्या चीज़ है, ब्रिटिश आइल क्या चीज़ है और इंग्लैंड क्या चीज़ है। ये इस चीज़ को आप ठीक तरीके से समझ पाइए, इसके लिए आपके सामने यहाँ पे एक मैप प्रेजेंट किया गया है। तो बच्चों आपको बहुत गौर से इस मैप को देखना है। तो बच्चों इसको आप सबसे बाहर से शुरू करेंगे तो सबसे पहले आप ये इस रेड लाइन वाले इलाके को देखिए। ये जो रेड लाइन का इलाका है इस इलाके को आप देखिए। ये रेड लाइन का जो इलाका है इसके ऊपर लिखा हुआ है ब्रिटिश आइल। ब्रिटिश आइल मतलब ब्रिटिश आइलैंड, कि ब्रिटिश आइलैंड में कौन-कौन सी कंट्रीज आती हैं। तो ब्रिटिश आइलैंड में ये पूरा बड़ा सा इलाका है, इसको आप ठीक से समझिए कि ब्रिटिश आइलैंड में स्कॉटलैंड आता है, ब्रिटिश आइलैंड में इंग्लैंड आता है, ब्रिटिश आइलैंड में वेल्स आता है, ब्रिटिश आइलैंड में नॉर्दर्न आयरलैंड आता है और ब्रिटिश आइलैंड में रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड भी आता है। तो इस तरीके से ब्रिटिश आइलैंड में, ब्रिटिश आइलैंड की मैं बात कर रहा हूं जिसको ब्रिटिश आइल लिखा हुआ है, तो ब्रिटिश आइलैंड में ये सारी कंट्रीज आती हैं। इसमें पहली country Scotland, England, Wales, Northern Ireland और रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड। तो ये जो है ये पांच कंट्रीज मिलकर के ब्रिटिश आइल बनाती हैं। अब इसके बाद आप सेकंड नंबर पर देखिए, ये जो ब्लैक कलर से ये जो सर्किल है, ये जो ब्लैक कलर से जो आप आउटलाइन देख रहे हैं इसको आप देखिए, जो सेकंड नंबर पर जो ब्लैक कलर की आउटलाइन है, ये ब्लैक कलर की आउटलाइन में आप क्या देख रहे हैं, ये United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. तो जिसको हम लोग मोटे तौर पे बातचीत की लैंग्वेज में यूनाइटेड किंगडम बोल देते हैं, वो actually United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland है। यूनाइटेड किंगडम तो बहुत सारे हैं, लेकिन हम जिसको इंग्लैंड के सेंस में बोलते हैं वो United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland है। तो ये आप समझिए, ये यहाँ पे ब्लैक लाइन से इसको शो किया गया है और इसको देखिए इसमें कौन-कौन सी कंट्रीज आती हैं। United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland में कौन-कौन सी कंट्रीज आती हैं, तो ध्यान दीजिएगा इसमें कौन-कौन सी कंट्रीज आती हैं। इसमें स्कॉटलैंड आता है, इंग्लैंड आता है, वेल्स आता है और नॉर्दर्न आयरलैंड आता है। तो यूनाइटेड किंगडम में स्कॉटलैंड, इंग्लैंड, वेल्स और नॉर्दर्न आयरलैंड, ये चार कंट्रीज यूनाइटेड किंगडम में आती हैं। तो यूनाइटेड किंगडम का पूरा नाम United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland है, जिसको हम लोग मोटे तौर पे यूनाइटेड किंगडम बोलते हैं। तो यूनाइटेड किंगडम में ये चार कंट्रीज आती हैं, स्कॉटलैंड, इंग्लैंड, वेल्स और नॉर्दर्न आयरलैंड। अब इसके बाद देखिए, इसके बाद आप ये इस ब्लू आउटलाइन को देखिए, ये जो पर्पल या ब्लू आउटलाइन है इसको हम ग्रेट ब्रिटेन बोलते हैं। ग्रेट ब्रिटेन में कौन सी कंट्रीज आती हैं? इसमें तीन कंट्रीज आती हैं, स्कॉटलैंड, इंग्लैंड, वेल्स। ये तीन कंट्रीज मिला करके स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और वेल्स, ये तीन कंट्रीज मिला करके ग्रेट ब्रिटेन बनता है। तो इस तरीके से आप ये समझ गए होंगे कि ग्रेट ब्रिटेन में तीन कंट्रीज आती हैं। फिर उसके अलावा इंग्लैंड जो है, ये इंग्लैंड एकमात्र एक छोटी सी कंट्री है, ये इंग्लैंड है। तो ये ग्रेट ब्रिटेन का एक हिस्सा है केवल। तो इस तरीके से आपने देखा, आपको सबसे पहले क्या बताया गया कि ये जो ब्रिटिश आइल है ये पूरा रेड लाइन से आपने देखा है कि डिमार्क किया गया है। इसमें पांच कंट्रीज आती हैं, Scotland, England, Wales, Northern Ireland और रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड। ये पांच कंट्रीज मिलकर के ब्रिटिश आइल या ब्रिटिश आइलैंड बनाती हैं। फिर इसमें से एक कंट्री निकल जाती है, बचती हैं चार। तो ये चार कंट्रीज यहाँ पे ब्लैक आउटलाइन से दिखाई गई हैं, इनको हम यूनाइटेड किंगडम बोलते हैं। यूनाइटेड किंगडम में चार कंट्रीज आती हैं, स्कॉटलैंड, इंग्लैंड, वेल्स और नॉर्दर्न आयरलैंड। फिर अगली चीज आती है ग्रेट ब्रिटेन। ग्रेट ब्रिटेन में तीन कंट्रीज आती हैं, स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और वेल्स। ये ग्रेट ब्रिटेन में आती हैं और इंग्लैंड अपने आप में एक अकेली कंट्री है। तो ये आपको अच्छे से समझना होगा कि इनके बीच में डिफरेंस क्या है। इंग्लैंड वो नहीं है जो ब्रिटेन है, ब्रिटेन वो नहीं है जो यूनाइटेड किंगडम है। तो इस तरीके से सब अलग-अलग हैं। तो इस तरीके से ये मैप आपको यहाँ पे दिया गया कि ताकि आपको ये बात एकदम अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। अब इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे और हम देखेंगे कि ब्रिटेन का यूनिफिकेशन कैसे हुआ और वही इसका Strange Case समझेंगे। Strange Case of Britain ये क्या था या यूनिफिकेशन ऑफ ब्रिटेन इसको माना जा सकता है, ये क्या था। तो देखिए, इसमें सबसे पहले आपको बताया गया कि it was the result of a long drawn out process and not by a sudden revolution. कि जो ब्रिटेन का यूनिफिकेशन हुआ ये एक लंबी, लंबे, लंबे चलने वाले प्रोसेस के बाद हुआ था, ना कि किसी सडन रिवोल्यूशन की वजह से। तो बच्चों, इन सारे पॉइंट्स को, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इनको समझने के लिए आपको इन्हीं नोट्स पे जो आपको प्रेजेंट किए जा रहे हैं इसी पे आपको रिलाई करना होगा और इसी के थ्रू आपको प्रॉपर आंसर मिलेगा, वरना पूरा कंप्लीट टेक्स्ट लेकर के यहाँ पे बताने से फिर बहुत सारी उसमें एक्स्ट्रा बातें हैं जो आपकी किसी काम की नहीं है। तो आप इस टेक्स्ट को देखिए जो यहाँ पे आपको प्रेजेंट किया गया है इसको समझाने के लिए, और इसी के बेसिस पे आप चैप्टर को कंटिन्यू करिए। तो सबसे पहले आपको क्या बताया गया कि जो इंग्लैंड का, सॉरी, जो ब्रिटेन का यूनिफिकेशन था वो एक लंबा चलने वाला प्रोसेस था जिसके परिणाम स्वरूप हुआ, ना कि किसी सडन रेवोल्यूशन, कोई रेवोल्यूशन वहां नहीं हुआ, एक लंबा चौड़ा प्रोसेस, बाकायदा कुछ लिखित कार्रवाइयां की गई जिसके पास, जिसके बाद ब्रिटेन का यूनिफिकेशन हुआ। तो अब देखिए, ये ब्रिटेन के यूनिफिकेशन की बात तो बाद में आती है, सबसे पहले हम वहाँ के सिस्टम को समझेंगे। तो यहाँ बताया जा रहा है कि there was no British nation prior to eighteen century, कि एटीन सेंचुरी के पहले कोई ब्रिटिश नेशन जैसी कोई चीज़ ही नहीं थी। एटीन सेंचुरी के पहले कोई ब्रिटेन जैसा कुछ था ही नहीं, ब्रिटिश नेशन जैसी कोई चीज़ थी ही नहीं। वहाँ पर अलग-अलग एथनिक कम्युनिटीज़ रहती थी, जैसे वहाँ कुछ इलाकों में इंग्लिश पीपल रहते थे तो वो इलाका इंग्लैंड था, कुछ इलाकों में वेल्श पीपल रहते थे तो वो वेल्श था, कुछ इलाकों में स्कॉटिश पीपल रहते थे तो वो स्कॉटलैंड था, कुछ इलाकों में आयरिश पीपल रहते थे तो वो आयरलैंड था। तो इस तरीके से पूरे ब्रिटिश आइल पे, पूरा जो ब्रिटिश आइलैंड था उस पर अलग-अलग एथनिक कम्युनिटीज़ रहती थी, कहीं पे इंग्लिश, कहीं पे वेल्श, कहीं पे स्कॉट, कहीं पे आयरिश, और कोई ब्रिटिश नेशन जैसी कोई चीज़ नहीं थी। अब आगे क्या बताया जा रहा है कि as the English nation steadily grew in wealth, कि जैसा आपने देखा कि इंग्लैंड के लोग जो हैं वो बिजनेस करने के लिए, ट्रेड करने के लिए दुनिया के अलग-अलग मुल्कों में गए, वो इंडिया भी आए, वो चाइना भी गए, वो अफ्रीका भी गए, इस तरीके से बहुत सारी जगहों पर वो गए। तो धीरे-धीरे इंग्लैंड नेशन के पास पैसा बढ़ने लगा, उनके पास वेल्थ बढ़ने लगी, उनकी इंपॉर्टेंस बढ़ने लगी, उनकी पावर बढ़ने लगी। भाई जिसके पास पैसा होगा वो कहीं ना कहीं से पावर भी जनरेट कर लेगा। तो it was able to extend its influence over the other nations of the island. तो इसने धीरे-धीरे अपना प्रभाव ब्रिटिश आइलैंड के जो दूसरे नेशंस थे, जिसमें वेल्स आता था, स्कॉटलैंड आता था, आयरलैंड आता था, उसके ऊपर उन्होंने अपनी धौंस जमानी शुरू की। कि जैसे आप ये देखिए कि अगर मोहल्ले में किसी के पास पैसा हो तो अपने पड़ोसियों के ऊपर अपना इन्फ्लुएंस जमाता रहता है। तो इस तरीके की चीज़ें जो हैं ये वहाँ पे भी देखी गई कि चूंकि इंग्लैंड, इंग्लिश नेशन के लोग जो है वो बाहर निकले, उन्होंने ट्रेड किया और पैसा कमाया, तो इस तरीके से वो अपना प्रभाव अपने पड़ोसियों पर उन्होंने झाड़ना शुरू किया। फिर इसके बाद क्या हुआ, the English parliament seize the power from the monarchy in 1688। अब 1688 में एक बहुत बड़ी कहानी हुई। इसमें क्या हुआ कि जो इंग्लिश पार्लियामेंट थी उसने मोनार्की से पावर छीन ली। वहां के जो राजा थे, जो ब्रिटिश किंग थे, उससे 1688 में पावर ले ली गई और वो पावर अब मर्ज हो गई ब्रिटिश पार्लियामेंट में। और ये बात जो थी ये इंस्ट्रूमेंटल थी ब्रिटेन को नेशन स्टेट में कन्वर्ट करने के लिए। तो इस तरीके से जब इंग्लिश पार्लियामेंट ने, अ, किंग से पावर सीज कर ली तो ये बात इंस्ट्रूमेंटल बनी ब्रिटेन को नेशन स्टेट बनाने में। और ये एक ऐसा नेशन स्टेट था कि जिसके सेंटर पर इंग्लैंड था, क्योंकि इंग्लैंड सबसे ज़्यादा पावरफुल था, इंग्लैंड सबसे ज़्यादा पैसे वाला था। तो इस तरीके से एक नेशन स्टेट बनाने की कल्पना की गई जिसके सेंटर में इंग्लैंड हो। और ये तभी हुआ कि जब मोनार्क से जब किंग से, जो ब्रिटिश किंग थे, उनसे जब पावर 1688 में ले ली गई। उसके बाद फिर 1707 में एक कानून लाया गया जिसे कहा गया एक्ट ऑफ़ यूनियन। ये कानून लाया गया इंग्लैंड और स्कॉटलैंड के बीच में। तो जब ये कानून लाया गया इंग्लैंड और स्कॉटलैंड के बीच में तो स्कॉटलैंड के लोगों को भी समझाया गया कि हम आपस में यूनाइट हो जाएँ, इससे हमारी पावर बढ़ जाएगी, इससे हम दुश्मनों का मुकाबला अच्छे से कर पाएँगे। तो ये कहकर के स्कॉटलैंड को भी समझा लिया गया। और इस एक्ट ऑफ़ यूनियन 1707 के बाद इंग्लैंड और स्कॉटलैंड आपस में मर्ज हो गए और इनको United Kingdom of Great Britain कहा गया। ये आपने देखा कि इंग्लैंड और स्कॉटलैंड को मिला करके ये United Kingdom of Great Britain ये बने। फिर ब्रिटिश पार्लियामेंट में अब चूँकि ये सारी चीज़ें ब्रिटिश पार्लियामेंट, इंग्लैंड के पार्लियामेंट से निकल रही थी मेनली, हालाँकि इसको जब दोनों यूनाइट हो गए तो इसको जो है वो पार्लियामेंट ऑफ़ ब्रिटेन कहा गया, लेकिन उसमें इंग्लिश मेंबर्स ज़्यादा थे और इस तरीके से ज़्यादा पावर्स उनके पास में थी। तो कह रहा है कि British parliament had greater number of English members. अब ब्रिटिश पार्लियामेंट का मतलब कि ऐसी पार्लियामेंट जो इंग्लैंड और स्कॉटलैंड के मिलने से हो। ये ब्रिटिश पार्लियामेंट का ये कतई मतलब नहीं है कि ये इंग्लिश पार्लियामेंट है, है इसमें स्कॉटलैंड भी शामिल, लेकिन उसमें इंग्लिश मेंबर्स ज़्यादा थे और इस वजह से स्कॉटलैंड के पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस को उन्होंने कम कर दिया। Scottish people were forbidden to speak their Gaelic language और धीरे धीरे करके स्कॉटलैंड के ऊपर जो है वो पाबंदियाँ लगाई गई, उनको मना कर दिया गया कि वो अपनी गेलिक लैंग्वेज नहीं बोल सकते हैं, उनको इंग्लिश बोलना पड़ेगा, उनकी जो नेशनल ड्रेस थी वो पहनने से उनको मना कर दिया गया और इस तरीके से स्कॉटलैंड और इंग्लैंड के बीच में कुछ लड़ाइयाँ भी हुई, लेकिन अंत में उनको दबा दिया गया। और इस तरीके से British parliament, so British parliament का मतलब आप ध्यान से समझिएगा, ब्रिटिश पार्लियामेंट इंग्लिश पार्लियामेंट नहीं है। ब्रिटिश पार्लियामेंट का मतलब joint parliament of England and Scotland, लेकिन इसमें इंग्लिश मेंबर्स ज़्यादा थे और इस तरीके से उन्होंने स्कॉटलैंड के पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस को समाप्त कर दिया और इसके परिणाम स्वरूप जो स्कॉटिश लोग थे उनको अपनी गेलिक लैंग्वेज बोलने से मना कर दिया गया और अपनी नेशनल ड्रेस पहनने से मना कर दिया गया। अब बहुत कुछ ऐसा ही आयरलैंड के भी केस में हुआ, क्योंकि इंग्लैंड दिन ब दिन शक्तिशाली होता जा रहा था, उसने स्कॉटलैंड के साथ मिलकर के ग्रेट ब्रिटेन बना लिया, तो अब वो आयरलैंड के ऊपर उसने रुआब झाड़ना शुरू किया, आयरलैंड के ऊपर उसने अपना इन्फ्लुएंस दिखाना शुरू किया। तो it was divided between Catholic and Protestant. तो आयरलैंड में कैथलिक और प्रोटेस्टेंट दो कम्युनिटीज क्रिश्चियनिटी की रहती हैं। तो कैथलिक यहाँ पे ज़्यादा है, यहाँ पे आयरलैंड कैथलिक बहुतायत कम्युनिटी वाला है, यहाँ पे कैथलिक जो है मेजोरिटी में है और प्रोटेस्टेंट माइनॉरिटी में है, लेकिन इंग्लैंड में प्रोटेस्टेंट मेजोरिटी में है। तो यहाँ की जो आयरलैंड की जो प्रोटेस्टेंट कम्युनिटी थी उसकी इंग्लैंड ने मदद की कि ताकि प्रोटेस्टेंट अपना अपना इन्फ्लुएंस एस्टेब्लिश कर लें कैथलिक कंट्री के ऊपर, कि कंट्री तो कैथलिक है, वहाँ की मेजर पॉपुलेशन कैथलिक है, लेकिन प्रोटेस्टेंट जो है वो अपना दबदबा कायम करने में इसलिए कामयाब रहे क्योंकि उनको इंग्लैंड की मदद हासिल थी। तो कैथलिक ने कई बार रिवोल्ट भी किया ब्रिटिश डोमिनेंस के खिलाफ, लेकिन उसको सप्रेस कर दिया गया। इसी तरीके का एक रिवोल्ट यहाँ पे बताया गया वुल्फ टोन ने किया था।
और उनके आयरिश मैन ने 1798 में, लेकिन ये रिवोल्ट दबा दिया गया और उसके बाद आयरलैंड को भी ज़बरदस्ती यूनाइटेड किंगडम में मिला लिया गया और इस तरीके से यूनाइटेड किंगडम बना जिसमें ब्रिटेन और आयरलैंड शामिल थे, मतलब कि जिसमें इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और आयरलैंड शामिल थे। तो इस तरीके से यूनाइटेड किंगडम बना। और इसके बाद एक नया ब्रिटिश नेशन जो है फोर्ज किया गया, एक नया ब्रिटिश नेशन कॉन्स्टिट्यूट किया गया जिसमें मेनली इंग्लिश कल्चर था और नए सिंबल्स जैसे ब्रिटिश फ्लैग जिसको यूनियन जैक कहा जाता है वो एग्जिस्टेंस में आया। National anthem God save our noble king, ये जो इंग्लैंड का नेशनल एंथम था उसको पूरे यूनाइटेड किंगडम का नेशनल एंथम बना दिया गया और इंग्लिश लैंग्वेज को सबसे ज़्यादा प्रमोट किया गया। तो ये बात आपको यहाँ पर बताई जा रही है। मेरे ख्याल से ये आपको यूनिफिकेशन समझ में आ गया।